विपक्ष के इंडिया गठबंधन ने चौदह एंकर्स के बहिष्कार का ऐलान कर दिया। उन चौदह एंकर्स के शो में, उनके प्रोग्राम में विपक्ष का प्रवक्ता नहीं जाएगा। क्या मुट्ठी भर इन एंकर्स को बैन करने से काम हो जाएगा? नफरत बंद हो जाएगी? दुष्प्रचार बंद हो जाएगा? एजेंडा चलना बंद हो जाएगा? इन मुट्ठी भर एंकर्स को बैन करने से होगा क्या? इंडिया गठबंधन ने दो एम दर्जे के पत्रकारों का बहिष्कार का निर्णय लिया है। सवाल यह है कि क्या ये पत्रकार अपने दम पर ऐसे शो चलाते हैं? चैनल अपने आकाओं के आगे झुका हुआ है। संपादक जैसी संस्थाएँ अब दूर की कौड़ी है। सीधे मालिक, उससे बात हो रही है सरकार की और मालिक के इशारों पर ये तमाम चीजें हो रही हैं। तो ऐसे में जो एंकर, जो सबसे आखिरी कड़ी है, उस पर बैन लगाने से काम चल जाएगा? क्या मोनोपोली और मालिकाना हक जिनके पास है उन पर सीधे वार नहीं करना चाहिए विपक्ष को? Bolta Hindustan पर मैं हूं आपके साथ मिर्जा शाकिर अली बेग। दो ढाई लाख रुपए महीने की नौकरी करने वाला शख्स एंकर बनकर इस हद तक नहीं गिरेगा जब तक उसके चैनल का मालिक उसके सिर पर हाथ न रख दे। एनडीटीवी के डायरेक्टर पुगलिया ने हाल में एक पत्रकार को राहुल गांधी की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भेजा हंगामा करने के लिए, डायरेक्शन दिया कि हंगामा कीजिए वहां जाके। तब क्या हुआ था? पत्रकार ने मना कर दिया, सोहित मिश्रा इस्तीफा दे दिया। सिर्फ एंकर या एक रिपोर्टर का बहिष्कार करने से काम नहीं चलेगा। जो इसके पीछे हाथ रखने वाले लोग हैं, जो आदेश देने वाले लोग हैं, उनका बहिष्कार करना जरूरी है, क्योंकि उनके बिना चैनल नहीं चलेगा। और अगर वो हैं तो फिर एंकर एक्स हो या वाई, वो काम निकाल लेंगे। फिर आप किसी दूसरे एंकर को बैन करेंगे। ऐसे में मुश्किल यह है कि आप एक एक करके एक एक एंकर को बैन करेंगे या सीधे चैनल का ही बहिष्कार करेंगे। चैनल पर हर खबर चलाना या दिखाना बहुत मुश्किल है जब तक उसके मालिक की तरफ से हरी झंडी ना हो। उसके मालिक को ब्लैकलिस्ट कीजिए, पूरे ग्रुप को आड़े हाथों लीजिए। दुनिया जानती है कि इन कठपुतलियों की डोर किसके हाथ में है। इनकी खदान, पेट्रोल पंप, गोदाम, डिस्ट्रीब्यूटरशिप, इनकी दौलत की पूरी चाबी इंडिया प्रशासित राज्यों में है। यानी कि इंडिया गठबंधन की जहां जहां सरकारें हैं वहां से ये पैसा उगा रहे हैं। सरकारों को भी इनसे फायदा लेना छोड़ना होगा और इनको फायदा देना भी छोड़ना होगा। ये लड़ाई अगर आर पार की है तो खुलकर विपक्ष को सामने आना होगा। जो साथ नहीं है वो खिलाफ है। एंकर बहिष्कार के बाद क्या विपक्षी समूह इंडिया विज्ञापन पर रोक लगाएगा उन चैनल्स के जो नफरत फैलाते हैं? हिमाचल प्रदेश, पंजाब, दिल्ली, राजस्थान, छत्तीसगढ़, झारखंड, तमिलनाडु, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, केरल, बिहार। विपक्ष इन ग्यारह राज्यों में तो है। इन ग्यारह राज्यों के जो विज्ञापन का बजट है उसे जोड़िए, देखिए आंकड़ा कहां तक पहुंचता है। इन ग्यारह राज्यों की सरकारें फैसला कर लें कि आज से जिन चैनल्स के एंकर का हमने बहिष्कार किया है उन चैनल्स को कोई विज्ञापन नहीं देंगे, नफरत फैलाने वाले अखबार को कोई विज्ञापन नहीं देंगे, नफरत फैलाने वाली वेबसाइट को कोई विज्ञापन नहीं देंगे। फिर देखिए क्या होता है। एक बार चोट तो कीजिए, आपको नहीं पता तो किसी खनिज अधिकारी, पटवारी, फूड अफसर से सलाह ले लीजिए, वरना खेल चलता रहेगा। चार दूसरे लोग इंडिया समर्थक, कांग्रेस विचारक, पॉलिटिकल एनालिस्ट बनकर आएंगे और आपकी तरफ से बात करते रहेंगे। न्यूज चैनल का एंकर इतना असुरक्षित व्यक्ति होता है जो हमेशा संपादक और प्रबंधक को ये बात समझाता रहता है कि कैसे वो चैनल की टीआरपी के लिए बहुत कुछ कर रहा है। वो कुछ भी ऐसा नहीं कर सकता जिससे मालिक नाराज हो। उसकी डेढ़ दो लाख की नौकरी से आधी से ज्यादा सैलरी तो ईएमआई में चली जाती है। उसकी अपनी कोई स्वतंत्र सत्ता नहीं होती। चैनल का मालिक उससे डिसाइड करता है कि चैनल का एडिटोरियल पॉलिसी क्या होगी। ये समझ लेना होगा कि चैनल का एजेंडा एक एंकर चला रहा है, ये गलत होगा। ये मीडिया को लेकर एक सतही समझदारी होगी। मीडिया का एजेंडा चलाना मालिक तय करता है। मालिक का असली चरित्र एजेंडे को समझिए, क्योंकि जब भी सरकार से सवाल पूछने की बात हो, हमारे देश की मुख्यधारा का मीडिया किसी ना किसी बहाने विपक्षी दलों को ही कटघरे में खड़ा कर रहा है। इस खेल को समझिए, क्योंकि ये टीवी के एंकर अपने मालिकों और राजनीतिक आकाओं की विचारधारा की कठपुतली मात्र है।